आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप Paytm से कैसे ट्रेन की टिकट बुक करें, कैसे रिजर्वेशन करें ट्रेन का। तो अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर भी कीजिएगा। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि रिजर्वेशन करने के लिए आपको IRCTC का अकाउंट बनाना पड़ेगा IRCTC में। तो उसके अगर आपने नहीं बनाया है या आपको नहीं आता बनाना तो मैं एक वीडियो ऑलरेडी मेरे पास है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो आप पहले IRCTC अकाउंट बना लें, जो आपको कहीं से भी रिजर्वेशन करेंगे तो आपको ज़रूरत पड़ेगी उसकी। तो मेरा पहले से बना हुआ है अकाउंट, तो मैं आपको सीधे रिजर्वेशन करना बताता हूँ। सबसे पहले आप Paytm को ओपन कीजिए, बहुत ही सिंपल है। Paytm में मैं पहले से ही लॉगिन हूँ, अगर आपने लॉगिन नहीं किया है तो लॉगिन कर लीजिएगा, और अगर अकाउंट नहीं बनाया है तो अकाउंट बनाने के लिए मैं भी एक वीडियो बना चुका हूँ, उसमें भी आप जाके चेक कर लीजिएगा। तो जैसे कि लॉगिन होने के बाद ये ऑप्शन आते हैं आपके पास, ये है यहाँ पर देखिए बुक ऑन Paytm में ये ऑप्शन आता है ट्रेन। तो ट्रेन को आपको यहाँ पर क्लिक करना है ट्रेन्स में। ट्रेन्स में क्लिक करने के बाद आपको देखिए यहाँ पर फ्रॉम टू, तो सबसे पहले ये बुक टिकट है, यहाँ पर PNR भी चेक कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल हमें टिकट बुक करना है तो हम फ्रॉम में जाएंगे और यहाँ से हमको जहाँ से रिजर्वेशन करना है, मतलब हमको जहाँ से जाना है, जिस स्टेशन से हमको बैठना है, तो वहाँ का स्टेशन कोड लिखेंगे या सीधा स्टेशन का पूरा नाम आप लिख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने BRS लिख दिया, मुझे यहाँ बिरसिंहपुर से रिजर्वेशन करना है। मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ यहाँ पर पूरा रिजर्वेशन करके। और जाना है इंदौर, तो मैं INDB या फिर इंदौर भी लिख सकते हैं, आपको दिखा दे रहा हूँ मैं। ये इंदौर भी लिखेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा। फिर वो दूसरा स्टेशन सिलेक्ट कर लीजिए, ध्यान से सिलेक्ट कीजिएगा स्टेशन, कोई गलत ना सिलेक्ट हो जाए। और फिर उसके बाद डिपार्चर डेट, मतलब आपको कब जाना है, कब का रिजर्वेशन करना है। तो मुझे यहाँ पर आज चौदह तारीख है, मुझे सोलह का करना है, तो मैं सोलह डेट ही सिलेक्ट करता हूँ यहाँ से। और यहाँ पर है show both AC and non AC coaches, मतलब जो अगर आप AC और नॉन AC में भी चेक करना चाहते हैं तो टिक कर सकते हैं। मैं टिक रहने देता हूँ यहाँ पे और फिर सर्च करता हूँ। तो यहाँ पर मतलब जिस स्टेशन से मैंने सर्च किया है बिरसिंहपुर से इंदौर, वहाँ के लिए जितने भी ट्रेनें होंगी शो करेंगी। फ़िलहाल यहाँ एक ही ट्रेन है तो एक ही शो कर रही है, नर्मदा एक्सप्रेस। तो उसके बाद यहाँ पर देखिए सीट शो कर रही है, ये स्लीपर SL स्लीपर क्लास में 116 RAC है और AC में यहाँ पर वेटिंग है WL5, मतलब पाँच वेटिंग है। और ये सेकेंड AC में भी दो वेटिंग है। फर्स्ट क्लास में अभी चेक नहीं किया मैंने, मुझे करना है स्लीपर क्लास का। तो मैं यहाँ पर स्लीपर क्लास में क्लिक करता हूँ और फिर देखिए यहाँ पर हमने सोलह का सिलेक्ट किया था, उसके बाद की भी डेट यहाँ पर शो हो रही है। अगर आप चाहें तो रिजर्वेशन कर सकते हैं, इसलिए होता है ये सात दिन का लगातार। तो यहाँ पर मुझे सोलह तारीख का बुक करना है, तो मैं यहाँ पे ये देखिए यहाँ पर पूरा लिखा हुआ है कि RAC एक सौ सोलह है। तो मैं यहाँ पर सिलेक्ट करता हूँ, इसे क्लिक करता हूँ यहाँ पे।
तो ये देखिए यहाँ पर जो I R C T C user I D है, ये देखिए वो मेरी पहले से यहाँ पर है। अगर आपने नहीं अभी यहाँ पर एडिट किया तो आपसे मतलब इंटर करने को मांगेगा, तो मैं आपको बता दूंगा कैसे बनाना है। आप डिस्क्रिप्शन में जाकर वो वीडियो देख लीजिएगा, आपको एकदम अच्छे से समझ में आ जाएगा कैसे mobile से आप IRCTC की आईडी बना सकते हैं। तो मेरी पहले से यहाँ पर है, तो बस मैं इसे यहाँ पर देखिए चेक कर लेता हूँ। यहाँ पर बी आर बिरसिंहपुर जो बोर्डिंग स्टेशन है जहाँ से आपको बैठना है वो स्टेशन शो कर रहा है। सॉरी, ये मैंने यहाँ से चेंज कर दिया है। ये देखिए बिरसिंहपुर यहाँ पर पहले से शो कर रहा है। तो हम यहाँ पर बिरसिंहपुर यहाँ पर रहने देते हैं क्योंकि हमने वही सिलेक्ट ही किया है। और टाइम लिखा हुआ है कि सोलह बज के छः मिनट पे, मतलब चार बज के छः मिनट पे यहाँ से निकलेगी इस स्टेशन से। फिर उसके बाद आपको यहाँ पर ट्रेवलर इन्फॉर्मेशन ऐड करनी है, मतलब कौन जिन जो भी जा रहा है, जो भी जर्नी करने वाले है उसकी डिटेल। तो हम ऐड डिटेल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको डिटेल में भरना होगा, मतलब मेल फीमेल नेम भरना होगा। मैं नेम भी भर के यहाँ पर दिखा देता हूँ आपको। सोलह डिजिट से ज़्यादा नहीं आता, तो आप मतलब पूरा नाम कोई ज़रूरी नहीं है कि आप लिखें। फिर उसके बाद एज लिखिए यहाँ पे, और ये देखिए यहाँ पर जो चॉइस है उसके नीचे का जो चॉइस का ऑप्शन होता है, ये देखिए यहाँ पर नो चॉइस लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे आप तो आपको मतलब चॉइस मांगेगा कि लोअर मिडिल अपर। आप अगर चाहें तो मतलब अगर आपको सीट मिले, हमारे पास ऑप्शन हो, रेलवे पूछता है तो हम आपको कौन सी सीट दे सकते हैं, मतलब आप कौन सा लेना चाहेंगे। आप लोअर पे सिलेक्ट करते हैं तो फिर अपर पे, मतलब अगर अपर पे करते हैं आप तो उनके पास अगर अपर सीट जो है अवेलेबल होगी तो आपको दे देगा। तो अपनी तरफ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर नेशनलिटी इंडिया है, इसे डन कर दीजिए। यहाँ पे एक बार चेक कर लीजिए, ये देखिए यहाँ पर शो कर रहा है एक ही यात्री हमने ऐड किया है, Hirendra Pratap, male, twenty six year, upper berth. और फिर उसके बाद यहाँ पे नॉर्मल जो इन्फॉर्मेशन है वही है, जीएसटी वगैरह हैं अगर ऐड करना चाहते हो। और ये प्रेफरेंस है, ऑप्शनल है, इनमें कोई ऐड करना ज़रूरी नहीं है, आपके काम की चीज़ नहीं है। यहाँ पर mobile नंबर जो मेरा एंटर है उसे मैं चेंज कर देता हूँ, जो जर्नी करने वाला है उसका नंबर ऐड कर दीजिए, तो उसके में एक मैसेज भी चला जाएगा टिकट का। ये नंबर मैं ऐड कर दे रहा हूँ और ईमेल आईडी यहाँ पर पर एक पीडीएफ जो टिकट है वो मेल हो जाएगी। एक बार फिर से इन्फॉर्मेशन चेक कर लेते हैं, बिल्कुल करेक्ट है। और इसे प्रोसीड टू बुक करते हैं। ये देखिए यहाँ पर आपसे पूछेगा कि आपकी जो I R C T C I D है उसका पासवर्ड आपको याद है तो कंटिन्यू करें, नहीं याद है तो I don't remember माई, मतलब यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड करने का भी एक ऑप्शन मिल जाएगा IRCTC में। मुझे याद है तो मैं उसमें कंटिन्यू बुकिंग पे क्लिक करता हूँ, कंटिन्यू हो जाएगा।
तो ये देखिए यहाँ पर आर ए सी एक सौ बाईस है। ध्यान रखें अगर ये वेटिंग रहे, मतलब आर ए सी यहाँ, यहाँ पर शो कर रहा है, अगर डब्ल्यू एल शो करे वेटिंग तो टिकट मत बुक कीजिएगा, क्योंकि वो बुक होगी भी नहीं, आपका पैसा बाद में रिफंड हो जाएगा, तो करने का कोई भी मतलब नहीं बनता है। तो मैं नहीं कर रहा हूँ, मतलब मेरे में आर ए सी है इसलिए मैं बुक कर रहा हूँ उससे। और यहाँ पर देखिए अमाउंट जो है यहाँ पर गेटवे चार्जेस यहाँ पर शो कर रहा है, पेमेंट गेटवे, मतलब जो नॉर्मल थ्री नाइन्टी फाइव जो चार्ज लग रहा था उसके अलावा पेमेंट गेटवे चार्ज Paytm ले रहा है सेवन रुपीज़ इलेवन पैसे। तो ठीक है, इन्हें देते हैं, अब क्या कर सकते हैं। प्रोमो कोड आप देख लीजिए अगर कोई अवेलेबल हो, यहाँ पर कोई अवेलेबल नहीं है तो हम रहने देते हैं और प्रोसीड टू पे करते हैं। तो देख लीजिए यहाँ से आप अपना पेमेंट का ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके Paytm वॉलेट में पहले से पैसे हैं तो आप वहाँ से, यहाँ पर एक Paytm वॉलेट का भी ऑप्शन आ जाएगा। मेरे में है ही नहीं इसलिए नहीं आ रहा है। Paytm बैंक का ऑप्शन आता है यहाँ पे, ये देखिए यूज़ Paytm बैंक, यहाँ पर सोलह रुपये, लेकिन मैं अपने डेबिट कार्ड से पेमेंट करना चाहता हूँ। तो मेरा डेबिट कार्ड ये है, मैंने पहले से यहाँ पर ऐड करके रखा हुआ था। अगर आपने ऐड नहीं किया तो यहाँ पर जाके देखिए डेबिट कार्ड का ऑप्शन रहता है यहाँ पे, ये क्रेडिट कार्ड, नेट बैंकिंग, आप जो भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मैंने पहले सेव किया हुआ है इसलिए मैं इसे सिलेक्ट कर देता हूँ। सी वी वी यहाँ पर इंटर कर देता हूँ और पे नाउ कर देता हूँ। यहाँ पर आपको आईडी जो मैं यहाँ पर जो भी मतलब आपकी जो आईडी है वो आपको लिखना है। जो मतलब ये तो बैंकिंग का प्रोसेस है, आप कुछ भी अगर आप ओटीपी के थ्रू अपना बैंक रजिस्टर किए हैं तो ओटीपी यहाँ पर लिखना होता है। मैंने पासवर्ड किया, थ्री डी पासवर्ड किया है, तो उस मुझे यहाँ पर पासवर्ड लिखना है पेमेंट कंप्लीट करने के लिए। पेमेंट पेमेंट के लिए पासवर्ड मैंने यहाँ पर एंटर कर दिया। अब मैं इसे सबमिट कर देता हूँ। तो देखिए रिजर्वेशन कंप्लीट होने के बाद आपके पैसे कट जाएंगे, उसके बाद आपसे पासवर्ड एंटर करने को मांगेगा IRCTC। तो मैं यहाँ पर आपको जो टाइम मिलेगा वो भी सात मिनट का मिला है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इसमें आपको कंप्लीट करना। ये देखिए मैंने पासवर्ड और कैप्चा दोनों यहाँ पर एंटर कर दिया है। अब मैं सबमिट करता हूँ। ये देखिए बुकिंग सक्सेसफुल हो चुकी है। यहाँ पे ये मेरी टिकट जो यहाँ पर शो कर रही है।
ये देखिए रिजर्वेशन इसकी जो यहाँ पर सक्सेस हो चुका है और मुझे मेल और आपके जो टिकट है वो आपको मैसेज पे भी मिल जाएगी। कोई ज़रूरी नहीं कि आप Paytm का ही ओपन करके दिखाएंगे, इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी आपको। आप डाउनलोड भी कर सकते हैं टिकट। ये देखिए मैंने डाउनलोड किया यहाँ से, तो एक पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो जाएगी। वो पीडीएफ फाइल को आप ऐसे ओपन करिए तो आपकी टिकट कुछ ऐसी दिखाई देगी। ये देखिए यहाँ पर पीएनआर नंबर वगैरह सब होते हैं। ये देखिए ये है सबसे ऊपर पीएनआर नंबर है, ये यहाँ पे ये है। और आप इस पीएनआर से आप चेक भी कर सकते हैं। जैसे कि अभी मेरा आरएसी में है और मेरी टिकट दो दिन बाद की है, तो दो दिन बाद हो सकता है वो टिकट कंफर्म हो जाए, मुझे क्लियर मिल जाए। तो दोस्तों ये पूरा कंप्लीट रिजर्वेशन है। इसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, बस आपकी टिकट का जो पीएनआर नंबर आपको मिलेगा उसे आप चेक करते रहिए। सीट की जो अपडेट है, जब चार्ट प्रीपेड हो जाए उसे एक बार फिर चेक कर लीजिए ठीक अपने पीएनआर को, और फिर उस सीट में आप जाके बैठिए जहाँ पर आपका रिजर्वेशन हो चुका है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you.